हे गाइस मेरा भी नवीन आप देख रहे हैं Naveen Technical Zone. तो गाइस आज हम बात करेंगे Redmi Note 13 Pro 5G and Redmi Note 13 Pro Plus 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है how to use lock screen notification settings. तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में Lock Screen Notification Settings को अगर आप यूज़ करना चाहते तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप क्या करेगा, सेटिंग्स ओपन कर दीजिएगा एंड नीचे में आप नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के ऑप्शन में जाइएगा। तो यहाँ पे आपको Lock Screen Notification Settings पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको फॉर्मेट के ऑप्शन पे गाइस क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको थ्री ऑप्शन दिए जाते हैं। सो नोटिफिकेशन एंड कंटेंट की बात करें गाइस तो मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूँ। गाइस आपको जब भी कोई भी मान लीजिए व्हाट्सअप पे मैसेज करता है तो आप व्हाट्सअप का पूरा मैसेज पढ़ पाते लॉक स्क्रीन पे। जैसे आप शो नोटिफिकेशन एंड कंटेंट के ऑप्शन पे सिलेक्ट करते, show notification but hide content की बात करें तो आपको सिर्फ यही देखने को मिलता है कि आपके फ़ोन की लॉक स्क्रीन पे एक व्हाट्सअप का मैसेज आपको शो करता है, शो होता है। Don't show lock screen notification की बात करें तो कोई भी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन के लॉक स्क्रीन पे आपको देखने को नहीं मिलता। तो इस टाइप से आप Lock Screen Notification Settings को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस यह था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.